अंश पहलो अध्याय 68 व्यापकेश मुनी कहे छे, हे राजन प्रार्थना करता मांडवीना सत्संगियोंना सर्वे मनोर्थो पुरा करीने धर्मपुत्र श्रीहरी मांडवी नगरमाथी बहार निकल्या श्रीहरीनी पाछण मुनी जनुहता, ते सर्वे मांडवी नगरना सिमाड आव्या, त्यां हरी वियोग थी, नेत्रों मा आसुवाल मांडवीना हरीभक्तोंने पाछा वाड़ीने श्रीहरी आगर चाल्या, पछी ते सत्संगियों ज्यां सुधी प्रभुना दर्शन थया, त् उबा रहया, अने त्यारबाद श्रीजीने नमस्कार करीने फोत पोताने घहर गया, पछी श्रीहरी पन मार्गमा चालता चालता, सुर्यास्त समय बलदिया गाममा आव्या, श्रीहरीने अचानक पधारेला जोईने, ते गामना भक्त जनुए, तेमने उतरवा माटे निवास्थान आपियो, त्याना मुखी गंगादास, बे कर्शन भाई, बे मेगजी भाई, बुद्धिमान उका भाई, रत्ना भाई, देवजी भाई, गोवा भाई, विगेरे सत्चंगियोए, त्या निवास करी रहेला श्रीहरीनु आतित्य करियो, ते वखते, श्रेष् देविका, वीरा, हीरा अने भानुमती, ए पाँच स्त्रियो पाणी भरी लावू, आदि थी श्रीहरीनी सेवा करती हती, आवी रिते सत्चंगी जनुती सेवाता श्रीहरी, ते बढ़दिया गाम्मा साथ दिवस रह्या, आठमा दिवसे प्रातह काले उठीने, श्रीहरी त त्यांथी भूजमा आवेला हमीर सरोवर प्रत्ति आव्या, हे राजन, ते बखते पोतानी सामे आवता दोष्ट बुद्धिवाला राजमंत्री जग जीवने, पोताना दूत ध्वारा श्रीहरीने भूजनगरमा प्रबेश्वानी मनाई करी, ते थी श्री स्वामी नारैन भगमान त्यां थी पुर्व दिशामा आवेला अने विविद प्रकारना व्रुक्षो थी व्याप्त शबरा मंडप नामी स्थानमा गया, त्यां विशाळ चोगानमा सभाकरीने तारा मंड़ना मध्यमा चंदरनी माफक, मुनी मंड़ती मेटडायला श्रीहरी मोटा आसन उ आदी सर्वे भूज नगरना हरी भक्तो शबरा मंडप मां श्रीजी पधार्या चे, तेम जानीने श्रीजीने अर्थे हाथ मां भेट सामग्रियो लईने ततकाल सह कुटुम्ब त्यां आव्या, पचि गंगाराम आदी भक्त जनुए श्रीहरीना दर्शन करी साष्टांग दंडवत प्रणाम कर्या, अने अनेक प्रकार्नी भेट सामग्रियो श्रीहरीने अर्पन करी, श्रीहरीये सर्वेनो यथा युग्य सतकार कर्यों, त्यारबाद सुन्दर्जी अने गंगारामने आगड करीने सर्वे हरी भक्तो सभामा बेठा, त्यारबाद सुन्दर्जीन अती आग्रह थी उदार मनवाला श्रीहरी ते शब्रा मंडप्थी सुन्दर जीने घैर गया अने त्या गुप्त पणे रहा अने सर्वे मुनियों सर्वे जीवोना कल्यान अर्थे श्रीजी आगना प्रमाने त्यां थी जुदा जुदा गामुमा विचरण करवा गया सुन्दर जीना घैर निवास करी रहेला श्रीहरी ते वकते मार्गमा आवता शतानंद नामना श्रेष्ट मुनिने जोया प्रफुल्लित लाल कमण समान चरण कमण वाला अती पोष्ट जंगाओ वाला गोलाकार जानों वाला हाथीनी सुन्द समान साथळो वाला गोल घंभीर नाभी वाला आजान बाहू तपस्वी श्याम शरीर वाला म्रुग चर्म धारन करेला पीडी जटा वाला दुर्बढ देह वाला सुखा नंदादी साध्वोय सहित अने मस्त हाथेनी माफक चालता शतानंद मुनिने श्री हरिये जोया हे राजन मान आधिक विकारों थी रहित ते प्रभुए शतानंद मुनिने पोतानी समीपे आवेला जोयने ततकाल आशन उपर थी उठीने तेमनी सामे जैने तेमने पगे लागया तेथी शतानंद मुनि श्री हरिने भेटी ने एकागर द्रश्टी थी घड़ी भर श्री हरिने जोय रहा अने पची देहनी स्मृती लावी ने श्री हरिने प्रणाम करी ने पोते तेमनी समक्ष उभा रहा पची थी पोताने प्रेम्थी साष्टांग दन्वत प्रणाम करता अन्य मुनियोने पण श्री हरि प्रेम्थी मल्या अने त्यारबाद पोताने आसने बिराज्या पची स्वस्वरूप माज आनंद पामनारा भगवान श्रीहरी ने शतानंद आदी सर्वे मुनी जनू परिवखत प्रणाम करी ने तेमनी समक्ष त्रूणनी विशाल सादडी उपर बेठा सुन्दर जी ए सर्वे नू आतित्य करिव त्यार बाद उदार चित्त वाड़ा श्रीहरी शतानंद मुनी ने कुषर समाचार पुछया पची श्रीहरी शतानंद मुनी प्रत्य बोल्या के भगवान बोल्या फे साधू तमारा दर्शन्थी मने घणो आनंद थायो छे जे कारिय माटे मैं आपने प्रेर्या हता ते मारू कारिय थायो छे के केम व्यापकेश मुनी बोल्या ये राजन जे कारिय माटे शतानंद मुनी श्रीहरी थी दूर गया हता ते कारिय मैं सिद्ध करियो छे एम शतानन्द मुनिये श्री हरी ने कहिव शतानन्द जी आप्रमाने कहिव इटले श्री हरी ए पोताना कंठमा थी पुष्पना हार काधी ने तेमने आप्या अने ते थी शतानन्द जी आनन्द बाम्या त्यार पची केटलोक समाई तेव प्रभुनी पासे रहा अने त्यारबाद प्रभुनी आगना लई त्यां थी बीजा सड़े इटले के बदरी का श्रम्मा गया ब्रह्मानंद मुनी कहे छे हे शिवराम विप्रवरिय, महर्शी अने गुरु इवा व्यापकेश मुनी ए जैष्ट जीत राजा ने शतानंद श्रीहरी समागम रुपी कहली वातो सांबडी ने ते राजा विणय पूर्वक व्यापकेश मुनी ने पूछवा लागयो के जैश्ट जीत राजा कहे छे, हे मुनी वर्य, ते शतानंद मुनी श्री हरी नी पासे क्या थी आव्या श्री हरी ये तेमने क्या अने शामाटे मोकले हता, अने ते ओ फरी थी कया सड़े गया हे श्रेष्ट बुद्धिमान, हुँ त्रण प्रश्णूना उत्तर सांभणवानी इच्छा राखोचू, ते थी तमो मने, ते कहो भ्रह्मानन्द मुनी कहे छे, हे शीवर्षे, ते श्रेष्ट राजाय पुछिला प्रश्णूना उत्तर मुनी राज व्यापकानन्द कहवा लाग्या व्यापकेश मुनी कहे छे, हे राजन, एक वखत मांगरोलमा, श्री हरीय एकान्तमा शतानन्द मुनी ने कहुके श्री हरी कहे छे, हे मुनी, आ भरत खंडमा, कामरू नामे एक अपवित्र देश छे, अने तेमा, कामाख्या नामनी प्रसिद्ध देवी छे हे मुनी ते देवीनी समीपमा एक गाम छे ते गाममा एक वैश्यना घेर मनुष्योना कल्याणने अर्थे मारा अंच्थी दलुजी नामना एक सदगुरु छे तेनी साथे ते वैश्यने घेर दलुजीना सर्खीज एक स्त्रीपन छे तेस्त्रीवगरज दलुजीने अत्रे लाववाने अर्थे तमे जल्दी थी त्या जाओ व्यापकेश मुनी कहे छे फे राजन श्री हरिये आप्रमाने आगना करी तेने माथे चड़ावीने शतानन्द मुनी मांगरोड़ थी दलुजीनी पासे जवा माटे निकड़या शिग्र गतिथी चाली ने शतानन्द जी तेज दिवसे सुरियास्त समय अमदावादमा आवी पहुँचिया शतानन्द मुनी श्रीनगर मां रातवासो रहीने बीजे दिवसे सवारे निकड़या ते कड़ी शहर मां रामदास नामे साधुने मलया शतानन्द जीने जोईने योगीराज रामदास ततकाल पोताना आशन उपर्थी उपाधेने तेमने हेत थी मलया शतानन्दजी ये पण आदर पुर्वक तेमने नमस्कार करया आकाश जेम सुरिय अने चंद्रती शोबे छे तेम ते बनने एकज आसन उपर बेठा तेथी ते आसन पण शोबी उठियो पची रोडी बुद्धिवाला ते रामदा से तेमनो अतीथी सतकार करयो अने कुषड समाचार पुछया पची शतानन्दजी बोल्या के शतानन्दजी कहे छे हे रामदास तमने हूँ जे वाद कहूछू ते गुप्त राखवानी छे तेम छतापन ते वाद जेम छे तेम जहूँ तमने कहूछू ते तमे सामबडो हे सुवरत महात्मा रामानन्द स्वामीना शिष्य निलकंठ वर्णी छे ते स्वयम राधीकाजी अने लक्ष्मी जीना पती श्रीकृष्णज छे एम तमे निश्चे जानू केम के ते वर्णी सदाई शडेश्वरिय युक्तज छे ते निलकंठ प्रभूना मात्र एकज वखत दर्शन करवा मात्र थीज हुँ आ भ्रम्मान्द नी अंदर अने बहार स्वतंत्र पणे निरावरण विचरी शको छो माटे तमे पण साक्षात निलकंठ वर्णी नेज प्रितिती थी बजो निरंतर एमनोज ध्यान धरो निरंतर एमनी आग्ना माज वर्तो अने प्रसन रहो व्यापकेश मुनी कहे जे शतानन्द मुनी ये कहेली आ निलकंठ वर्णी नी वाद सामडी ने रामदास मुनी अती आनन्द पाम्या अने पछी तेमने शतानंदजीनी सुन्दर रिते पूजा करी पछी रामदासे हाथ जोडीने शतानंदजीने कहिऊ के हे मुनी जेम तमे कहो छो तेम हूपण निलकंठ वर्णीने साक्षात पुरुषोत्तम जानूँचु आ प्रमाणे परस्पर भगवाननी वातो करता बन्ने जणने जोईने प्रबूथी विमुक एवो रगुनात दास नामे साधु बोल्योके हे विप्रशतानंद ए मायावी ब्रह्मचारी निलकंठ नी वात तो तमारे क्यारे नज करवी केमके तेनी वात करवा मात्र थीज मनुष्यनी बुद्धी ब्रह्मी जाये छे हे राजन समग्र मनुष्योना गुरु रामानंद स्वामीना कुबुद्धी वाडा शिश्य रगुनात दासे आ प्रमाणे कहिऊ तेथी शतानंद जिये भगवाननी वातो बंद करी त्यार पची तेमने भगवानना किर्तनों करीने रात्रिय म्रोग चर्म उपर शयन कर्यु इती श्री सत्संगी भूशनमा नारायन चरीत्रमा वासुदेविय भक्ति शास्त्रमा प्रथम अन्षमा व्याबकेश जैष्ट जीत सम्वादमा शतानंद रामदास समागम निरुपन नामे अडशठमो अध्याय संपूर्ण